जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। बात करेंगे एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, न्यूमेरिकल क्वेश्चन देखेंगे। अवध विश्वविद्यालय BEd second year second paper, coefficient of correlation, सहसंबंध गुणांक। ऑलरेडी इस पे बात हुई है, लेकिन वो एक डिफरेंट टाइप था। इस वीडियो में हम उसको भी कवर करेंगे और साथ ही साथ एक यूनिक मेथड से हम इसको सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले क्वेश्चन आपके सामने, इस क्वेश्चन में देखिए, इस क्वेश्चन में एक अलग ये है कि इसमें कुछ नंबर्स जो हैं वो सेम हैं। पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं, क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन है कि find the coefficient of correlation, सहसंबंध गुणांक याद कीजिए। और इसमें हमें तीन डेटा दिया हुआ है। पहला क्या है, रोल नंबर 1 2 3 4 5 6 7 8 9, और दूसरा हिंदी के प्राप्तांक जो हिंदी में मार्क्स मिले हैं, और तीसरा इंग्लिश के प्राप्तांक जो इंग्लिश में मार्क्स मिले हैं। तो ये हमारा क्वेश्चन दिया गया और हमें इसे कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन, सहसंबंध गुणांक याद करना है। तो चलिए शुरू करते हैं बहुत ही आसान तरीके से। सबसे पहले आपको इस तरह से कॉलम बना लेना है और कॉलम में सबसे पहले आपको रोल नंबर डालना है, उसके बाद हिंदी का प्राप्तांक, इंग्लिश अंग्रेजी का प्राप्तांक, उसके बाद R one R two D, R one minus R two और लास्ट में डी स्क्वायर। ये सारी चीज़ें होती क्या हैं, वन बाई वन देखेंगे और साथ ही साथ क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो हम एज इट इज़ क्वेश्चन यहाँ पे उतार लेते हैं। रोल नंबर को हमने रोल नंबर की कॉलम में उतार लिया, हिंदी के प्राप्तांक को हिंदी के प्राप्तांक में उतार लिया, इंग्लिश के प्राप्तांक को इंग्लिश के प्राप्तांक में उतार लिया। अब ये तो वो चीज़ें थी जो हमें प्रश्न पत्र में दिया गया था। अब यहाँ से हमारा शुरू होता है क्वेश्चंस को सॉल्व करना। तो सबसे पहले आर वन, आर वन क्या है? R one is nothing but it's rank. जो आपका फर्स्ट सब्जेक्ट था उसमें हमें रैंक देना है। रैंक यानी कि हमें टॉपर बताना है, रैंक हमें यहाँ पर डिसाइड करना है पहले सब्जेक्ट्स का। तो पहले सब्जेक्ट कौन है भैया? हिंदी है, और हिंदी में हमें रैंक देना है। तो रैंक वन किसका होगा? जिस बच्चे का मार्क्स सबसे ज़्यादा होगा उसका रैंक वन होगा। तो चलिए रैंक देते हैं। हिंदी में जो सबसे ज़्यादा अंक मिला है वह रोल नंबर फोर को मिला है, थर्टी सेवन मार्क्स। अब तीस नंबर के मार्क्स सबसे ज़्यादा है तो हमने इसको रैंक वन दे दिया। और यहाँ पे कहानी में ट्विस्ट आता है और यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको नोटिस करनी है। रैंक टू की जब हम बात करें तो थर्टी सेवन से थोड़ा कम कौन से मार्क्स है इसमें देखेंगे हिंदी में तो तीस है, लेकिन यहाँ पे तीस दो बच्चों को मिला है। अब यहाँ पे मामला थोड़ा सा गड़बड़ हो जाता है। अब जो थर्टी सेवन है हमने तो उसे रैंक वन दे दिया, लेकिन यहाँ पे दो बच्चों के एक ही मार्क्स आ गए हैं तीस तीस। तो अब इन दोनों में हमें किसको रैंक टू देना है और किसको रैंक थ्री, क्योंकि अगर हम इसको रैंक दे, टू देते हैं तो ये वाला ऑब्जेक्शंस करेगा, और अगर हम इसको रैंक टू देते हैं तो ये वाला ऑब्जेक्शंस करेगा। तो यहाँ पे एक छोटा सा फॉर्मूला लगाइए। फॉर्मूला क्या है, आपको रैंक कौन सा देना है, दो रैंक देना है, रैंक टू और रैंक थ्री, राइट। और कितने बच्चों में बांटना है तो दो बच्चों में। तो आप सिंपल से एक काम करिए, जो रैंक देना है ना, जो नंबर्स ऑफ रैंक देने उसको जोड़ के जो नंबर्स ऑफ स्टूडेंट्स है उससे डिवाइड कर दीजिए। यहाँ पे रैंक दो और रैंक तीन देना है तो रैंक टू प्लस रैंक थ्री, और कितने बच्चों में देना है तो वो दो बच्चों में देना है। अगर आप डिवाइड करेंगे तो आंसर आएगा टू पॉइंट फाइव। सिंपल सी बात है, आपको झगड़ा कहाँ था, रैंक दो और रैंक तीन में था। तो हमने अगर हम एक को दो देंगे तो तीन वाला गुस्सा करेगा, तीन को दे देंगे दो देंगे तो वो गुस्सा करेगा, इसीलिए दो और तीन को हमने टू पॉइंट फाइव, टू पॉइंट फाइव दे दिया, ढाई ढाई दे दिया। चलो भैया तुम भी खुश तुम भी खुश। तो जब भी एक एक नंबर कई बच्चों में कॉमन हो जाए तो आपको क्या करना है, जो न, जो रैंक देना है, ध्यान से देखिए, जो रैंक देना है उसके रैंक्स को आपस में जोड़ लीजिए और जितने बच्चों में रैंक्स देना है उससे डिवाइड कर लीजिए, इजीली आपको रैंक यहाँ पे मिल जाएगा। तो हम रैंक और दो और रैंक दो और तीन को यहाँ पे बांटना था दो बच्चों में, तो दो और तीन को आपस में जोड़ के दो से डिवाइड कर दिया तो पाँच बटे दो यानी कि दो दशमलव पाँच। तो हमने एक तीस वाले को दो दशमलव पाँच दे दिया और दूसरे तीस वाले को भी हमने दो दशमलव पाँच यानी कि टू पॉइंट फाइव दे दिया। अब दोनों का झगड़ा खत्म हुआ। अब बात करते हैं चौथे रैंक की, क्योंकि दो और तीन को तो हमने ऑलरेडी सॉल्व कर रखा है। अब इसमें हम देखेंगे कि चौथा रैंक किसको देंगे, तो तीस से थोड़ा सा कम कौन से मार्क्स हैं, वो है ट्वेंटी टू। तो ट्वेंटी टू में और कोई झगड़ा नहीं है क्योंकि ट्वेंटी टू इकलौते बच्चे का मार्क्स है, तो हमने इसको रैंक चार डिसाइड कर लिया। अब देखते हैं पाँच हमें रैंक देना है, तो बाईस से थोड़ा सा कम क्या है, वो है चौदह, फोर्टीन। लेकिन यहाँ भी सेम प्रॉब्लम है कि फोर्टीन में तीन बच्चों का कॉमन है। यहाँ देखिए ये भी फोर्टीन, ये भी फोर्टीन और ये भी फोर्टीन, तो तीन बच्चों के चौदह चौदह नंबर कॉमन है। और यहाँ पे हमें रैंक कौन सा देना है, हम चार तो ऑलरेडी दे चुके हैं, यानी कि पाँच, छः और सात, ये तीन रैंक देना है। और कितने बच्चे कॉमन है, तीन बच्चे कॉमन है, तो पाँच छः सात को आपस में जोड़ के तीन से डिवाइड कर लेते हैं, तो पाँच प्लस छः प्लस सात is equals to eighteen divided by three you will get six. तो हम जो भी ये नंबर है इसको सिक्स, सिक्स और सिक्स रैंक देते हैं। कोई टेंशन, एक बार फिर समझ लीजिए, जिस रैंक को आपको देना है ना उस रैंक को आपस में जोड़ लीजिए और जितने बच्चों में देना है उस बच्चों के संख्या से डिवाइड कर लीजिए, ठीक है। तो हम चार तो ऑलरेडी दे चुके थे, पाँच छः सात रैंक हमें देना है, तो पाँच छः सात को आपस में जोड़ के तीन बच्चों में देना है, तो डिवाइड कर लिया, हमें आंसर मिल गया सिक्स। तो इन चौदह नंबर, चौदह मार्क्स पाने वाले को हमने six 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 rank decide कर दिया। तो हमने कहाँ तक रैंक दे दिया, पाँच छः और सात तक डिसाइड कर लिया। अब बात करते हैं आठवीं रैंक किसको देंगे, तो चौदह से थोड़ा सा कम किसका है, वो है दस नंबर, और दस भी दो है, तो आठ और नौ, यहाँ पे दो रैंक और बच रहे हैं आठ और नौ, तो आठ और नौ को आपस में जोड़ेंगे तो सत्रह, दो से डिवाइड करेंगे तो आठ दशमलव पाँच, एट पॉइंट फाइव, आठ अशारिया पाँच। तो इन दस वाले को हमने एट पॉइंट फाइव, एट पॉइंट फाइव यहाँ पर रैंक दे दिया। दोस्तों इस सवाल में कुछ नहीं है, the main logic is you have to find the rank. If you can find easily you are able to solve this questions very simply. तो आप अगर रैंक डिसाइड कर लेते हैं तो आपका काम खत्म हो जाता है। सिमिलरली आप अंग्रेजी के प्राप्तांक में रैंक दीजिए, और यहाँ पे मज़े की बात यह है कि जो टॉपर है ना उन्हीं में झगड़ा है। अब अब इसी प्रकार से अंग्रेजी के प्राप्तांक को हम रैंक डिसाइड करते हैं बहुत ही आसान तरीके से। लेकिन अंग्रेजी में सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ पे टॉपर पे ही लड़ाई है। अगर अंग्रेजी के प्राप्तांक को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे दो बच्चों के सबसे ज़्यादा मार्क्स कौन से हैं, फोर्टी टू, लेकिन यहाँ पे फोर्टी टू दो लड़कों के हैं, ठीक है।
दो बच्चों में है तो यहाँ पे टॉपर की ही लड़ाई है, आप किसको रैंक वन देंगे? अगर इसको रैंक देंगे तो ये बुरा मान जाएगा, इसको देंगे तो ये बुरा मान जाएगा। तो यहाँ पे देखिए टॉपर यानी कि रैंक वन और रैंक टू की लड़ाई है, तो वन और टू को जोड़ लीजिए और दो बच्चों में मसला है तो दो से डिवाइड कर देंगे। समझ में आ रही बात? जिस रैंक को डिसाइड करना है, रैंक वन और रैंक टू में डिसाइड करना है, तो रैंक वन प्लस टू कर लीजिए और दो से डिवाइड कर लीजिए, तो ये हो जाएगा तीन बटा दो यानी कि वन पॉइंट फाइव। तो ठीक है ना, आपको रैंक वन मिला ना इनको रैंक वन मिला, इन दोनों को one point five, one point five मिला, दे दिया। अब नेक्स्ट देखते हैं, क्योंकि वन और टू रैंक का काम हो गया, अब हमें थर्ड रैंक देना है, तीसरा रैंक देना है। तो फोर्टी टू से थोड़ा सा कम क्या है, वो है फोर्टी। यहाँ फोर्टी भी दो बच्चों के मार्क्स है, राइट। तो दो बच्चों के मार्क्स है यानी कि तीन और चार हमें फिर से देना है, ठीक है, तीन और चार देना है। तो फोर्टी टू, फोर्टी यहाँ पे दो बच्चों के मार्क्स हैं, तीन और चार में देंगे तो तीन और चार रैंक को हम प्लस कर लेते हैं सेवन बाई टू, यानी कि आपके आंसर हो जाएंगे थ्री पॉइंट फाइव। तो हमने इसको भी थ्री पॉइंट फाइव दे दिया, इसको भी थ्री पॉइंट फाइव दे दिया। तीन और चार रैंक का काम खत्म। अब बात करते हैं पांचवी रैंक। पांचवी रैंक इसमें किसको देंगे, तो चालीस से थोड़ा सा कम किसका है, चालीस से थोड़ा सा कम है यहाँ पे थर्टी फाइव, लेकिन यहाँ दो दो थर्टी फाइव है, यानी कि पाँच और छः रैंक हमें देना है। तो पाँच और छः रैंक को आपस में जोड़ के दो से डिवाइड कर लेते हैं, तो छः पाँच ग्यारह, ग्यारह बटे दो यानी कि पाँच दशमलव पाँच, इन दोनों को भी पाँच असारिया पाँच, five point five, five point five दे देते हैं, ठीक है। फिर से समझ जाइए, जिस रैंक को देना है ना उस रैंक को आपस में जोड़ के जितने बच्चों में बांटना है उससे डिवाइड कर लेंगे, ईजिली निकल जाएगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं पाँच और छः का काम तो हो गया, सातवीं रैंक हम किसको देंगे, तो थर्टी फाइव से थोड़ा सा कम कौन सा है, थर्टी फाइव से थोड़ा कम है थर्टी, लेकिन यहाँ पे थर्टी भी दो बच्चों के मार्क्स हैं, तो सात और आठ की बात होगी, तो सात और आठ को आपस में जोड़ लीजिए। रैंक सेवन और रैंक एट डिसाइड करना है, तो सेवन और एट को आपस में जोड़ लीजिए, ये हो जाएगा फिफ्टीन, और दो बच्चों में बांटना है तो दो बच्चों से दो से डिवाइड कर लीजिएगा, फिफ्टीन बाई टू ये होगा सेवन पॉइंट फाइव। तो इन दोनों तीस वाले को seven point five, seven point five दे देते हैं। सात और आठ रैंक हमने ऑलरेडी डिसाइड कर लिया। अब हमें चलना है नौ पे, तो नौ, नौ सबसे जो मिनिमम होगा थर्टी, थर्टी से सबसे कम कौन सा है, तीस के बाद सबसे कम है उन्नीस, हमने उन्नीस में कोई और तो है नहीं, इसलिए हमने उन्नीस को नौ रैंक दे दिया। तो इस तरह से हमने दोनों रैंक डिसाइड कर लिया, आर वन और are to. और रैंक में ही मेन प्रॉब्लम होती है, रैंक ख़त्म तो सवाल आपका ख़त्म। अब हम क्या करेंगे, इन दोनों रैंक को आपस में माइनस कर लेंगे, और इसमें सिंपल सा मैथ है, अगर छोटे में से ज़्यादा को घटाएंगे तो माइनस में सिंपल आएगा। तो यहाँ पे डी निकाल लेते हैं, D is what, R one minus R two, तो टू पॉइंट फाइव में से अगर थ्री पॉइंट फाइव माइनस करेंगे तो माइनस वन आएगा, फोर में से सेवन पॉइंट फाइव माइनस करेंगे तो minus three point five, similarly six में से अगर वन पॉइंट फाइव माइनस करेंगे तो फोर पॉइंट फाइव, वन में से सेवन पॉइंट फाइव माइनस करेंगे तो सिक्स पॉइंट फाइव, एट पॉइंट फाइव में से थ्री फाइव पॉइंट फाइव माइनस करेंगे तो थ्री, और six minus nine minus three, six minus five point five equals to zero point five, eight point five minus three point five equals to five, two point five minus one point five one. ये सिंपल सा मैथ है, इसमें कुछ नहीं करना, आपको इसमें से इसमें घटा लेना है और अगर छोटे में से बड़ा घटाते हैं तो माइनस आ जाएगा, बस सिंपल सी मैथ है, इसमें कुछ करना नहीं है। मेन क्या था, आपको रैंक डिसाइड करना। फिर उसके बाद उसके बाद आपको बस आपका यहाँ पे प्रॉब्लम ऑलमोस्ट ख़त्म होता है। आपने अगर डी डिसाइड कर लिया तो डी के बाद आपको क्या करना है, डी के बाद सीधा डी को स्क्वायर कर लीजिए, क्योंकि माइनस में आपको प्रॉब्लम होती है तो माइनस को हमने यहाँ पे स्क्वायर कर लिया, स्क्वायर करने से माइनस खत्म हो जाएगा। वन का स्क्वायर वन, थ्री पॉइंट फाइव का square twelve point two two five, इसको बस स्क्वायर कर लेना, ठीक है। और हमने स्क्वायर करके यहाँ लिख दिया और इस सब स्क्वायर को आपस में सम कर लीजिए, the sum of all D square, sigma D square यहाँ पे हमने निकाल दिया, ठीक है। और सिग्मा डी स्क्वायर निकालने के बाद प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व हो जाती है। अब एक छोटा सा फॉर्मूला है जिस फॉर्मूले से हम कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन सहसंबंध गुणांक ज्ञात करते हैं। वो फॉर्मूला क्या है, वो फॉर्मूला है rho is equals to one minus sigma D square upon n into n square minus one. यहाँ पे एन क्या है, the numbers of student, total बच्चे कितने थे, नौ। तो सिंपल सी बात है, हमें यहाँ पे एन भी पता है, डी स्क्वायर भी पता है, सिग्मा, तो हमने वैल्यू यहाँ पे पुट कर दिया। सिंपल सा rho is equals to one minus sigma D square की जगह हमने जो सम किया था, जो जोड़ा था, वन ट्वेंटी लिख दिया, एन की जगह पे nine, nine square minus one, हमने इसको सिंपल सा सॉल्व कर दिया तो आपको यहाँ पे वैल्यू इस सवाल की आएगी जीरो, क्योंकि यहाँ पे seven twenty two divided by seven twenty two cut के वन हो जाएगा और वन माइनस वन जीरो, यानी कि यहाँ पे रो की वैल्यू आई, Coefficient of correlation रो की जो वैल्यू आई वो जीरो आई। अब यहाँ पे आपको ध्यान देना है, यहाँ पे आपके आंसर्स तो मिल गए कि आपका सहसंबंध गुणांक कितना प्राप्त हुआ, जीरो, लेकिन आपको एक स्टेटमेंट लिखना है कि इन दोनों के बीच कौन सा सहसंबंध था। तो चूंकि आपकी वैल्यू जीरो आई है, इसका मतलब इन दोनों के बीच में शून्य सहसंबंध था, there was a null correlations. अगर पॉजिटिव में आता, कितना आता है डजेंट मैटर, क्योंकि आपका जो भी आंसर आएगा ना वो प्लस वन से कम और माइनस वन से ज़्यादा आएगा। कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशंस की वैल्यू हमेशा माइनस वन और प्लस वन के बीच में आती है, जीरो भी आती है, तो आपका यहाँ पे आंसर आया जीरो। जब जीरो आता है इसका मतलब कि इन दोनों का कोएफिशिएंट क्या है, नल है, जीरो है, जीरो सहसंबंध गुणांक है, नल कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन है। अगर माइनस में आता, जीरो पॉइंट वन से कम, सॉरी जीरो से कम आता तो नेगेटिव कोरिलेशंस, ऋणात्मक सहसंबंध होता, और अगर पॉजिटिव में आता तो पॉजिटिव कोरिलेशंस, धनात्मक सहसंबंध होता। तो इस प्रकार से आप स्टेटमेंट लिख देंगे। दोस्तों ये बहुत ही आसान तरीका है, बहुत ही आसान और बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न में। इसमें मेन आपको कहाँ फोकस करना है, मेन फोकस करना है रैंक डिसाइड करने में। और रैंक डिसाइड का सिंपल सा फॉर्मूला है, अगर सब अगर रैंक ईजिली आप डिसाइड कर पा रहे हैं, जब अगर किसी नंबर्स में सिमिलैरिटी समानता नहीं है तो आप इजीली रैंक दे दीजिए। अगर जब समानता है तो जिस रैंक के लिए लड़ाई हो, जिस रैंक में आपका कॉमन आ रहा है, जैसे रैंक वन या टू, तो वन और टू को जोड़ के जितने बच्चों में आ रहा है उससे बच्चों से डिवाइड कर लिए तो रैंक मिल जाएगा। तो इंपॉर्टेंट यहाँ पे क्या है, रैंक डिसाइड करना। उम्मीद है दोस्तों चीज़ें समझ में आई होंगी। वीडियो को एक बार और देख लीजिएगा जब हम रैंक डिसाइड कर रहे हैं, और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस प्रकार से एक प्रश्न अक्सर आठ या पंद्रह नंबर में पूछे जाते हैं। एक बार सेल्फ प्रैक्टिस करिए, अगर चीज़ें नहीं समझ में आई हो तो मैं फिर से एक बार वीडियो एक्सप्लेन करके बता दूंगा। उम्मीद है कि ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। समझ में आई हो तो प्लीज़ कमेंट में आप अपना फीडबैक दे सकते हैं, मुझे बता सकते हैं कि चीज़ें समझ में आई या ना आई, क्योंकि आपके कमेंट से मुझे भी मोटिवेशन मिलता है। तो बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। आगे मिलेंगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ, तब तक अपना खूब ख्याल रखिए, चैनल से जुड़े रहिए, सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करके दूसरों तक शेयर कर लिए। बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।